तो गत्वा में आप सब से अनुरोद करना चाहता हूं जो खबरे हैं निराधार है कोई किसी प्रकार की वो भावना कभी सपने में आप सोच सकते हो कि इंद्रा जी का तीसरा बेटा कांग्रेश ठोड़ सकता थां कभी सपने में भी यैं विचार आ और करनता रहा क्या उनको छोड़ने की बात कमला जी कर सकते हैं कभी सपने में भी आप सोच सकते हैं कि जब सिंद्या जी जा रहे थे सरकार गिरा रहे थे तब हमारे जैसे लोग पुलिस के और उनके गुंडों के डंडे खा रहे थे कमला जी को मुख्यमंत्री बनाने के मैं फिर से जैसा कि अफवाएं हैं राजसभा का चुनाव में अशोक सिंग जी का नाम कांग्रेस पार्टी में आधर्णी कमल नाज जी ने प्रस्तावित किया था और उसी के आधार पर हम सब विधायकों ने भी किया था हमारे पूरे नेत्रत ने एक साथ मिलके किया था और सर्व सम्मती से अशोक सिंग जी को राजसभा भेजा गिया और यही कारण है कि वो एक मात्र कांग्रेस के उम्मिदवार आप सब के बीच में तो मैं फिर से ये सारी करता दो विपक्ष कि भूमी का क्या हमें निभान्य को लेकर जंता का जनादेश मिला है उसमें द्रणता से लगें है लगेंगे हैं बहुत जल्दी कंग्रेसित ने मिनिमम सपोर्ट प्राइज किसानों की लागू की है यह जो सपोर्ट प्राइज किसानों की भावना उनके अधिकार शेत्र में ग्यारंटी रूप में दी जा थाताइक की सब्परिवार के यह उपस्तें मैं पत्रकार द्रथू ऑ गैसे ब्रुड़ियां और सब को अन्रोध है कि भ्रमित जानकारियों से बच्चे थानिवाद है आए कर दो यह था है